केंद्रीय गृह राज्य मंत्री ajay mishra घिर चुके हैं चारों तरफ से, और यहां तक कि उन्होंने पत्रकारों ने जब उनसे सवाल पूछा तो आपा खो दिए और पत्रकारों को भी गाली देने लगे। सत्ता का नशा ऐसा चढ़ा हुआ है कि समझ नहीं आता है कि कर क्या रहे हैं। एक तरफ बेटे ने गाड़ी चला करके कुचल दिया अनगिनत लोगों को, और मामला जब पुलिस के पास पहुंचा, हंगामा उस वक्त भी हुआ था। मैं डिटेल्स में आपको बताता हूं कि यह मामला है तिकुनिया। तिकुनिया में किसानों के ऊपर इनके बेटे ने गाड़ी चढ़ा दिया, रौंद दिया कह सकते हैं, और वो वीडियो काफी वायरल हुआ था। उस वीडियो को देखने के बाद यह साफ पता चलता था कि यह बहुत बड़ा हादसा है। हंगामा हुआ, सरकार ने एसआईटी का गठन कर दिया, और जब एसआईटी का गठन हुआ तो एसआईटी ने रिपोर्ट दी सरकार को, और एक दिन पहले की बात है कि उस रिपोर्ट में ajay mishra के बेटे के ऊपर हत्या का प्रयास और आर्म्स एक्ट लगाने की सिफारिश की गई है। यानी कि एसआईटी की रिपोर्ट में यह साबित हुआ कि ajay mishra के बेटे ने जानबूझ करके ऐसा किया है। ajay mishra के बेटे का नाम है आशीष मिश्रा, और तिकुनिया हिंसा मामले में बेटे आशीष मिश्रा को फंसते देख पत्रकारों के सवालों पे उन्होंने आपा खो दिया और अपशब्द कहने लगे। और ये घटना कल की है। कल जब वो कुछ एक जगह कुछ उद्घाटन करने गए थे मंत्री जी, तो वहां पे पत्रकारों ने सवाल पूछ दिया, उसके बाद वो गुस्से में आ गए और उन्होंने गाली वगैरह देना चालू कर दिया। उसके भी वीडियो वायरल हो गए। और इधर संसद में हंगामा जारी रहा था कल दिन भर। कल दिन भर राज्यसभा और लोकसभा दोनों सदनों में हंगामा रहा, सदन चला नहीं कल। और ये सारे मामले जब काफी ज्यादा, अ, एक कह सकते हैं कि लेवल से ऊपर हो चुका है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में चुनाव भी है और इसको हर कोई अपने अपने एंगल से देख रहा है। bjp के लिए यह बड़ा नुकसानदायक साबित हो सकता है। दूसरी तरफ जो विपक्ष है उनको एक मौका मिल गया है सरकार को घेरने का, इसलिए ajay mishra को दिल्ली तलब किया गया है। ajay mishra शाम पांच बज के पैंतीस मिनट की फ्लाइट से दिल्ली रवाना होकर के छह बज के चालीस मिनट पे पहुंचेंगे। और अब ajay mishra के भविष्य का फैसला हो सकता है, क्योंकि विपक्ष लगातार मांग कर रही है कि ajay mishra का इस्तीफा होना चाहिए। राहुल गांधी ने ट्वीट करके कहा है कि ये मंत्री जो खुद को कानून से ऊपर समझ रहा है उसका इस्तीफा लेकर के ही दम लेंगे। अब ये लड़ाई काफी बढ़ गई है, क्योंकि लड़ाई संसद से लेके सड़क तक चल ही रही थी कि उसमें ajay mishra ने पत्रकारों को गाली दे करके जो अपशब्द कहे तो वो और मामला भड़क गया है, क्योंकि मीडिया में अब ये बातें चलने लगी है। ajay mishra का वो बयान और ajay mishra का वो जो वीडियो है वो वायरल होने लगा है। तो आज बहुत ही निर्णायक दिन है ajay mishra के लिए। तो देखिए क्या फैसला होता है, कुर्सी रहती है या कुर्सी जाती है। जय हिंद, जय भारत।